हेलो बच्चों, मैं Usha Sharma, Victorious International School Atrauli Aligarh से। आज हम क्लास एट्थ में चैप्टर सिक्स साइकिल की सवारी चैप्टर की रीडिंग करते हैं। जो पार्ट बचा है उसकी रीडिंग करते हैं। ओके बेटा? यस, देखिए पेज नंबर थर्टी सिक्स से स्टार्ट करते हैं। लेखक क्या कर रहा है? साइकिल चलाना सीख रहा है। अपने बेटे को देखकर क्या किया उसने? साइकिल चलाने के विषय में सोचा और सीख रहा है। ओके, यस, देखिए सपने के बाद क्या हुआ? जब आँख खुली तो दिन निकल आया था। जल्दी से जाकर वे पुराने कपड़े पहन लिए, मरहम का डिब्बा हाथ में लिया और नौकर को भेजकर मिस्त्री से साइकिल मंगवा ली। इसी समय उस्ताद भी आ गए और हम भगवान का नाम लेकर लॉरेंस बाग की ओर चले। लेकिन अभी घर से निकले ही थे कि बिल्ली कम कर रास्ता काट गई और एक लड़के ने छींक दिया। क्या कहें, हमें कितना क्रोध आया, यानी बहुत गुस्सा आ गया इस नामुराद बिल्ली पर और शैतान लड़के पर, मगर क्या करते, दांत पीस कर रह गए। एक बार फिर भगवान का नाम लिया और आगे बढ़े, पर बाजार में पहुंचकर देखा कि हर आदमी जो हमारी तरफ देखता है मुस्कुराता है। अब हम हैरान थे कि बात क्या है। सहसा हमने देखा कि हमने जल्दी और घबराहट में पाजामा और अचकन दोनों उल्टे पहन लिए हैं और लोग इसी पर हंस रहे हैं। सिर मुड़ाते ही ओले पड़े। हमने उस्ताद से माफ़ी मांगी और घर लौट आए। अर्थात हमारा पहला दिन मुफ्त में गया। दूसरे दिन फिर निकले। रास्ते में उस्ताद साहब बोले, मैं एक गिलास लस्सी पी लूं, आप जरा साइकिल को थामिए। उस्ताद साहब लस्सी पीने लगे तो हमने साइकिल के पुर्जों की की ऊपर नीचे से परीक्षा शुरू किया, देखना शुरू कर दिया। फिर कुछ जी में आया तो उसका हैंडल पकड़कर जरा चलने लगे, मगर दो ही कदम गए होंगे कि ऐसा मालूम हुआ जैसे साइकिल हमारे सीने पर चढ़ी जाती है। इस समय हमारे सामने यही गंभीर प्रश्न था कि क्या करना चाहिए, युद्ध क्षेत्र में डटे रहें या हट जाएं। सोच विचार के बाद यही निश्चय हुआ कि लोहे का घोड़ा है, इसके सामने हम क्या चीज़ हैं, बड़े बड़े वीर योद्धा भी नहीं ठहर सकते। इसलिए हमने साइकिल छोड़ दी और भगोड़े सिपाही बनकर मुड़ गए। पर दूसरे ही क्षण साइकिल अपने पूरे जोर से हमारे पाँव पर गिर गई और हमारी राम दुहाई बाजार के एक सिरे से दूसरे सिरे तक गूंजने लगी। यानी आवाज़ हम तेज से चिल्लाने लगे, साइकिल हमारे ऊपर गिरी तो। उस्ताद लस्सी छोड़कर भग लस्सी छोड़कर भाग आई और दयावान लोग भी जमा हो गए। सबने मिल मिलाकर हमारा पाँव साइकिल से निकाला। भगवान के एक भक्त ने मरहम का डिब्बा भी उठाकर हमारे हाथ में दिया। दूसरे ने हमारी बगलों में हाथ डालकर हमें संभाला और सहानुभूति से पूछा, चोट तो नहीं आई? जरा दो चार कदम चलिए, नहीं तो लहू यानी खून जम जाएगा। इस तरह दूसरे दिन हम और हमारी साइकिल दोनों अपने घर से थोड़ी दूरी पर जख्मी हो गए। हम लड़खड़ाते हुए घर लौट आए और साइकिल ठीक होने के लिए मिस्त्री की दुकान पर भेज दी। मगर हमारे वीर हृदय का साहस और धीरज देखिए, अब भी मैदान में डटे रहे। कई बार गिरे, कई बार शहीद हुए, घुटने तोड़वाए, कपड़े फड़वाए, पर क्या मजाल जो हार मान लें। आठ नौ दिन में साइकिल चलाना सीख गए थे, लेकिन उस पर चढ़ना नहीं आता था। कोई परोपकारी पुरुष सहारा देकर चढ़ा देता था तो फिर लिए जाते थे। हमारे आनंद की कोई सीमा नहीं थी। जब साइकिल चलाना आ गया लेखक को तो बड़ा प्रसन्न हुआ, खुश हुआ। सोचते थे, मार लिया मैदान हमने, दो चार दिन में पूरे मास्टर बन जाएँगे, इसके बाद प्रोफेसर और इसके बाद प्रिंसिपल, फिर प्रति प्रशिक्षण महाविद्यालय और तीन चार सौ रुपये मासिक। तिवारी जी देखेंगे और ईर्ष्या से जलेंगे। उस दिन उस्ताद ने हमें साइकिल पर चढ़ा दिया और सड़क पर छोड़ दिया कि ले जाओ, अब तुम सीख गए। अब हम साइकिल चला रहे थे और दिल ही दिल में फूले न समाते थे, यानी बहुत खुश हो रहे थे। मगर हाल यह था कि कोई आदमी 200 गज के फासले पर होता तो हम गला फाड़ फाड़ कर चिल्लाना शुरू कर देते, साहब जरा बाईं तरफ हट जाइए, दूर फासले पर कोई गाड़ी दिखाई नहीं देती, तो हमारे प्राण सूख जाते। उस समय हमारे मन की जो दशा होती उसे परमेश्वर ही जानता है। जब गाड़ी निकल जाती तो कहीं जाकर हमारी जान में जान आती। सहसा यानी अचानक सामने तिवारी जी आते हुए दिखाई दिए। हमने उन्हें भी दूर से ही चेतावनी दे दी कि तिवारी जी बाईं तरफ हो जाओ वरना साइकिल ऊपर चढ़ जाएगी। हमने एक बार हैंडल की तरफ, दूसरी बार तिवारी जी की तरफ देखकर जवाब दिया, इस समय बात कैसे सुन सकते हैं, देखते नहीं हो साइकिल पर सवार हैं। तिवारी जी बोले, तो क्या जो साइकिल चलाते हैं वे किसी की बात नहीं सुनते? दूसरी बात है, जरा उतर आओ।
हमने लड़खड़ाती हुई साइकिल को संभालते हुए जवाब दिया, उतर गए तो चढ़ाएगा कौन? तिवारी जी चिल्लाते ही रह गए और हम आगे निकल गए। तभी सामने से एक तांगा आता दिखाई दिया। हमने दूर से ही डांट लगाई, भाई जरा बाईं तरफ, हम न चलाने हम नए चलाने वाले हैं। तांगा बाईं तरफ हो गया। हम अपने रास्ते चले जा रहे थे कि अचानक पता नहीं घोड़ा भड़क गया या तांगे वाले को शरारत सूझी। जो भी हो, तांगा सामने आ गया। हमारे हाथ पैर फूल गए। जरा सा हैंडल घुमा देते तो हम दूसरी तरफ निकल जाते, मगर बुरा समय आता है तो बुद्धि पहले ही भ्रष्ट हो जाती है। उस समय हमें ख्याल ही न आया कि हैंडल घुमाया भी जा सकता है। फिर क्या था, हम और हमारी साइकिल दोनों ही तांगे के नीचे आ गए और हम बेहोश हो गए। जब होश आया तब हम अपने घर में थे। हमारी देह पर कितनी ही पट्टियाँ बंधी थी। हमें होश में आते देखकर श्रीमती जी ने कहा, क्यों, अब क्या हाल है? मैं कहती न थी साइकिल चलाना न सीखो, उस समय तो किसी की सुनते न थे। हमने सोचा, लाओ सारा इल्ज़ाम तिवारी पर ही लगा दें और आप साफ बच जाएं। कहा, यह सब तिवारी जी की शरारत है। श्रीमती जी ने मुस्कुराकर जवाब दिया, यह चकमा उसको देना जो कुछ जानता ना हो। उस तांगे पर बच्चों को लेकर मैं ही तो घूमने निकली थी कि चलो सैर पर आएंगे, सैर कर आएंगे और तुम्हें साइकिल चलाते भी देख आएंगे। निरुत्तर होकर, यानी कोई उत्तर नहीं था उसके पास, निरुत्तर होकर हमने आंखें बंद कर ली। उस दिन के बाद फिर हमने साइकिल को हाथ नहीं लगाया। यस बेटा, तो चैप्टर कंप्लीट हो गया आपका ये। ओके, इसके क्वेश्चन आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो में कराती हूँ। ओके, सो बाय बेटा।